कि खुच लोगों को शिकायत होती है एलर्ड़ी की कुछ को दिक्कत होती है कि हम बहुत जयादा खुझली होती है किकाई पे भी अगर हम नोग कुझा दें तो महाँ पर या तो बड़े बड़े से दाफ़ंड जिनें बोलते हैं वो परजाते या या लाले हो जाते हैं तो इस तरीकी की प्रॉब्लम के लोगों को अबसे ज़्यादा होती है और उसके क्या कुछ हो सकते हैं तो इलर्जी के रूप में बश्य अपरिती अब चाह वो रैशिस हों चाहे वो निकलें चाहे मौहा से निकले और बहुत तरह के रोग हैं स्किन के सुराइसिस भी स्किन का ही मर्ज है तो स्किन की खुराक है विटामिन ए और वो भी बहुत अच्छे किसम की जानी चाहिए अक्सर देखिए मैं बताता हूँ और लोग सोचते होंगे कितना बताता हूँ मैं कुछ चीजों को मैं अक्सर अखरोट बताता हूँ और अक्सर मैं आपको अलसी बताता हूँ तो इन दोनों चीजों में इसकिन की डाइट चुपी हुई है विटामिन ए किसी को इसकी रोग हो तो यह अच्छा काम करते हैं तो बिलकुँ दर्श को देखिए यही वो बाते होती हैं जो जाननी बहुत जरूरी है क्योंकि जब आप लोग यह सारी बाते जान लेते हैं तो अपने आपको एक सही उपचार की तरफ आप लोग ले जाते हैं अगर आप यह समझना चाहते हैं कि अब हमें बहुत सारे ट्रीटमेंट नहीं कराने हैं डॉक्टर्स के चकर हमें नहीं लगाने हैं तो अब आप एक चीज का लाब उठा सकते हैं वो हैं घरेलू नुस्के जो आपकी किचिन में मौजूद होते हैं आपकी किचिन की जो सामगरी होती ह और जो नुस्के यानि कि रॉम माटीरियल हकीम साथ आपको बताते हैं बस वो आपको कहीं से भी असली प्राप करने हैं बाकी आप अगर हकीम साथ की कंपनी से मंगवाना चाहते हैं तो वो भी आप मंगवा सकते हैं हेलप लाइन नमबर पे कॉल करके आती है हब जो की एक ब् दर्द की शिकायत करता है या फिर वो जलन की शिकायत करता है कि मेरे तलूओं में जलन रहती है हमेशा या कुछ लोगों को हमने देखा है कि वो नंगे पैर इसलिए रहते हैं या उनके पैर बहुत जादा पसीज जाते हैं या बहुत जादा स्वेलिंग पड़ जाती है य यह पिंडियों में किचाओ है या दर्द है किसी की थाइज में होता है ऐसा कि दर्द या किचाओ होता है किसी के घुटने में होता है किसी को जलन होती है किसी को सुन होता है और किसी को दर्द किसी को कुछाओ ये चार कैफियात अगर किसी में है तो वो समझ ले कि उसका दर्द या मर्स तो आपको लगता है कि पैर में है या पिंडली में है या थाइज में है लेकिन उसका जो सेंटर होता है वो मेरे अनुभव के अनुसार कमर में नसों के दबने की वजा से होता है अगर हमें कमर के नसों का या डिस्क का इलाज मिल जाए तो हम ठीक हो सकते हैं नहीं तो हमेशा हम क्योंकि मर्ज तो पैर में नहीं हैं दर्द पैर में हैं लेकिन मर्ज हमारे हमारे कमर में होता है जो हकी वैद और डॉक्टर इस बात को समझते हैं वही इसका इलाज कर सकते हैं एंपी से हैं देवेंद्र जी स्वागत है आपका जी नमस्कार जी नमस्कार जी मैं हाजीरू बताइए भाई क्या सवाल है जी हाजीरू जाहिन अचय के का करोा लिए इस पर जो कर ली कुछा राब बुत का तो नहीं खाते हो नए नहीं नहीं गुत का नहीं काताम मैं ठीक है ठीक ठीक है और इस सवाल हो रहे हैं ये मतलब ये तो है ये और बहर कि अंदर रहों तो ठीज रहे हैं अपन बाहर जाते हैं को चिंदी के लगती है ठीक, अच्छा दिखिए, एक आती है, मुंडी बुटी, मुंडी बुटी, बहुत सस्ती दवा है, मटर के बराबर, बोलियां समझे लगा, उससे बड़ी, उससे छोटी, मटरे के बराबर, या उससे बड़ी भी होती है, छोटी भी, ये चार मुंडी बुटी, आप लेकर, रात को पानी में रख दें, और सुबह को उबाल के, मुंडी बुटी तो फैक दें, और पानी पीलिया करें, सुबह नहार मूँ, एक बार रोजाना, और एक हफ़ता लें, ये दिनिया की सस्ती दवा है, मुंडी बुटी याद रखें, बॉल होती है गोल गोल एक तो ये आपकी आँखों के लिए है और ये जो आपके दाने हैं मुह में और आपने काफी इलाज भी कर लिया मल्टी विटामिन्स भी ले लिया है सब कुछ करके देख लिया अब एक मावली सार नुस्खा में बताता हूं ये आता है सफेद गौन करेंगा रोजाना ये रो मैटेरियल है गौन्ध है एक सफेद वाला लेना लाल या पीला कोई दे नहीं लेना बहुत इसमें बहींवानी चल लाई है ये सो दो सो गिराम खरीद ले इसका पौडर बना ले ये रो मैटेरियल है फिर इसका आदा गिराम से एक गिराम तक पान लेकिन आपको फाइदा होना मुम्किन है। मुझे बहुत चुड होती है। ले सकते हैं जी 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 जरूर ले सकते हैं। जरूर ले सकते हैं और कोई सवाल हो तो बताई ये बहुत धन्यवाद सर आपके लिए तो बहुत हम लोग बहुत दुआ मनाते हैं कि आप हमेशा बने रहें जिसे लगता मेरा कोई धरका आप नहों जब आप से बात करनी हो तो यही लगता है मेरे को ने वाकई मैं बहुत बहुत लखी हूँ कि मुझे आप जैसी बहने मिली हुई हैं जो लाकों और करोणों की तादाद में हैं कभी कभी मैं अपने आपको देखता हूँ शर्बिंदा हो जाता हूँ कि मेरे अपने भी मुझे इतनी महबत नहीं करते आप लोग बगर किसी बलाकात के और मेरी आवास पर मुझे से महबत करने लगए यह मेरे लिए भगवान के तवफे से कोई कम नहीं है और आप यकीन करें मैं भी आप लोगों के लिए बड़ी दौाएं करता हूँ और आपकी सेहत की दौाएं और मश्वरे उस वक्त तक देना चाहता हूँ जब तक मेरा दिमाग काम करता है और खुश रहिए बड़ी दौा आपके लिए आपके पूरे परिवार के लिए कि आप हमेशा खुश खुर्रम रहें शादाव रहें आबाद रहें और उससे जो भी सेवा हो सके मेरी जिन्दगी में आप मुझसे ले लीजे लता हैं पंजाब से स्वागत है आपका अजी नमस्कार मेरा जी नमस्कार अजी नमस्कार यूश घुरुबग अदप ऑनि मेरे सिन तौ यसर ग्याया इन बोलिए इसकर दार्फाल दर्फाल दुत्व बच्या हुश जाए जाट साल के विच्च्छा कर था अपके तीब फश बच्चार आपकर थेश जाना पक्ष् क्या करता है एक साल का बच्चा इंडी कर देडी की आपके तीर नी कर देड़ा जागना नहीं को आखो में प्रोग्लम आ और तीर निकालता है अच्छा आखों में दिक्कत है आखी निकालता है जी गंदगी निकलती है के जाग प्रोग्त अच्छा है तीसरा सवाल के पाया है उसकी कवा अंपन होती है शरीर में शरीर में कमबन होती है उसको ने टेस्त करवाया था ब्रेन में कुछ ब्लोक गाई थी पहला सवाल है दस साल का बच्चा है बिस्तर पे यूरिन कर देता है इस बच्चे को रोजाना दो अखरोट अपने हाथ से तोड़े उसका गिरी निकाले और खिलाएं दस किश्मिश के साथ रात को सोते समय अभी गज्जा को रेवडी वगएरा खुब किलाया करें और दो अखरोट और दस किश्मिश रोजाना रात को सोते समय किलाया करें और क्या है एक साल का बच्चा है इनका ये कहना है कि वो बच्चा मतलब घूर के देखता है मतलब उसकी पल की कम जपकती हैं अच्छा ये बच्चे की मा को या तो देखिए दूद पीता हो अगर मा का तो मा को और अगर उसका दूद पीता है दूद जो बाहर का दूद पीता है तो बाहर का दूद पीता है तो एक छोटा चम्मत चाय का भरकर ये बदाम का तेल उसके दूद में मिला दिया करें एक छोटा चाय का चम्मच पड़ा वाला ने और अगर वो मां का दूद पीता है तो मां को दो चम्मच बदाम का तेल रोजानब पिलाया करें दूद मिला कर पिला दे तो मां के जरीए बच्चे को फायदा होना मुम्किन है और कमपन होता है पच्पन साल गया है बलॉकिज है दिमाग में आपने बताया और जैटून का सिरका रोजाना तीन चमच पानी में मिला के रात को सोते समय भाई को पलाया कर एक बार या दो तो लता जी आपके तीन सवाल थे तीनों सवालों के जवाब आप तक पहुंचा दिये गए हैं नुस्कों के साथ लेकिन उसके बाद जुद्धि में आपसे कहना चाहूंगी जो एक साल के बच्चे के लिए आपका सवाल था अगर हम उसको सही तरीके से गैस कर पाए हैं तो आप इन उसके अपना लिजेगा बाकिया धी क्वेरी के लिए आप हेल्प लाइन नंबर पर बात कर सकते हैं बात नेक्स्ट कॉलर से सरीता जी है हरियाना से स्वागत है आपका कि दोडरे हो जाएं तो कि इजड़ो जारें थो करते हैं अलति अर्टी इसे करो थे क्लों जी का नमक अड़ि नहीं यह बिखी हैं जुदोड़े होने के जी, और क्या करता है, अभी भी होते हैं अच्छा करता है, ममी को 15 सान से वीमारी हैं यह शुरू किया अपने, हाँ जी शुरू किया, एक महीना बीस दिन हो गए इसर अच्छा क्या नजर आया अभी एक महीने में कुछ फाइदा नदर नहीं आया आपको नहीं सर क्या करते हैं दो दोड़े तो उतने ही होते हैं तीसरे दिन तो बहुत बुरा हाल हो जाता है ठीक है यह बताईए कि कलोंजी का नमक कितना लेते हैं अजी सो ग्राम कलोंजी का नमक उसमें अल्पी में तीसरे के मिलाया हुआ है कितना अधी किलो अल्पी और कलोंजी अधी किलो अधी किलो अल्पी है सार और क्या करते हैं तो गिराम क्लोंजी का नमक है ठीक है कितना खाते हैं पर एक चम्मच वेक चम्मच साम को अच्छा आदा आदा चम्मच खाया करें ठीक है और पानी पीना है धाई लीटर रोजाना और सबर करें ये जो 600 गिराम मैटेरियल है ये खतम होने से पहले आपकी मम्मी को फाइदा कोई भी दवा आप लेना चाहें इसके साथ ले सकते हैं कोई मना नहीं ये धीरे धीरे काम करता है और ये काफी दिन चलता है आपको आदा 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 चम्मच से जादा नले और दो बार ने और पानी धाय लीटर पीए और बीच में कोई भी तवीत खराब हो कुछ भी हो दवा ले सकते हैं लेकिन ये छोड़े नहीं ये खतम होने से पहले आपकी मम्मी को फाइदा होना मुम्किन है